हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं कि NCERT पढ़ना क्यों ज़रूरी है UPSC और पीसीएस के लिए। पीसीएस मतलब स्टेट पीसीएस कोई भी हो, तो ऐसा क्या रीज़न है कि NCERT पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा कहा जाता है कि जब तक NCERT नहीं करोगे UPSC नहीं होगा। तो पहली बात आपको ये माइंड मेकअप करना है कि हाँ, वास्तव में NCERT पढ़ने से UPSC बहुत आसान हो जाता है। हम ये नहीं कहते कि जो NCERT नहीं पढ़ता वो आईएएस में सेलेक्ट नहीं होता है, ठीक है। हमारा कहना ये बिल्कुल नहीं है। हमारा कहना सिर्फ ये है कि NCERT is the answer of UPSC. NCERT जो हैं वो UPSC के आंसर हैं, यानी उत्तर हैं। एक बात बहुत दिमाग में बैठा लीजिए कि UPSC एग्ज़ाम है वो पूरे भारत का एग्ज़ाम है, पूरे इंडिया का एग्ज़ाम है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यूपी, UPSC सिर्फ दिल्ली में होता है, पटना में, जयपुर में, लखनऊ में, ठीक है, इंदौर में या बेंगलुरु में या कुछ सेंटर पे। UPSC का पेपर भारत का, भारत के राजनीतिक सीमा के अंदर जितने भी लोग हैं, जिस किसी भी without any gender, any religion, any reason, discrimination बच्चा पेपर दे सकता है। यानी जम्मू कश्मीर वाला भी एग्ज़ाम देगा, अंडमान निकोबार वाला भी देगा, गुजरात वाला भी देगा और नागालैंड सॉरी अंडमान निकोबार लक्षद्वीप का भी देगा। तो क्या ऐसा है कि जो दिल्ली में कुछ कोचिंग्स हैं, या दिल्ली में, जयपुर में, पटना में, लखनऊ में, इलाहाबाद में जो कुछ फेमस कोचिंग है, क्या क्वेश्चन उनसे पूछता है UPSC? अगर उनसे पूछता है तो जो नागालैंड में जो बच्चा बैठा हुआ है, मिजोरम में, गुजरात में, जम्मू कश्मीर में, वो कैसे सॉल्व करेगा? क्या सिर्फ क्वेश्चन हिंदी मीडियम वाले मैटर से आता है या सिर्फ इंग्लिश वाले से आता है? तो जो मलयालम पढ़ता है वो कैसे करेगा? मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं? हम यहाँ किसी भी प्रकाशन का नाम नहीं लेना चाह रहे हैं, लेकिन आप समझिए कि क्वेश्चन ऐसा नहीं है सिर्फ इंग्लिश की बुक से आता है, क्वेश्चन ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ हिंदी से आता है, क्वेश्चन ऐसा भी नहीं है कि दिल्ली में जो बड़ी-बड़ी कोचिंग है उनके मटेरियल से आता है। कुछ क्वेश्चन वहाँ से आता है जो मटेरियल हर जगह हर गांव में अवेलेबल हो। अगर जो बच्चा ऐसा कुछ फॉर्म में तो लिखना नहीं होता है भाई, UPSC करने के लिए आपको दिल्ली आना है या कोचिंग करनी है, ऐसा कुछ तो नहीं है ना। सिंपल ग्रेजुएशन हो, कोई डिवीज़न हो, फर्क नहीं पड़ता, बच्चा आईएएस का पेपर दे सकता है। तो क्वेश्चन वहाँ से आएगा जो सरकार का सोर्स है, जो गवर्नमेंट सोर्स है, जो गवर्नमेंट डेटा है। तो ऐसा कौन सा डेटा गवर्नमेंट का है जो घर गांव में हर घर तक पहुंचता है। इग्नू है नहीं, एन आई गवर्नमेंट डेटा होता है क्या पहले समझ लीजिए। वो डेटा जो भारत सरकार द्वारा पब्लिश किए जाते हैं, लाइक इग्नू, एन आई ओ एस, ठीक है, P I B, D D news, D D Bharati, Rajya Sabha T V, A I R news, N C R T, ये सब गवर्नमेंट डेटा है। इग्नू से क्यों क्वेश्चन क्यों नहीं आता है? क्योंकि जो क्वेश्चन आता है वो मोस्टली टेंथ या ट्वेल्थ क्लास तक का रहता है, ठीक है। अगर 100 क्वेश्चन आते हैं तो 100 क्वेश्चन में 90 क्वेश्चन आपको इलेवेंथ से टेंथ से लेकर इलेवेंथ लेवल तक के होंगे, NCERT से होंगे। ये मेरी गारंटी है, ये मेरी गारंटी है। क्वेश्चन 90 क्वेश्चन NCERT से होंगे, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। बाकी जो क्वेश्चन होते हैं ऐसे, मान लो देखो 2 या 3 क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जिसे कोई सॉल्व नहीं कर सकता यार। जो टॉपर होते हैं उनके भी ऐसा नहीं है 98 क्वेश्चन सही हों, नहीं यार, उनके भी क्वेश्चन 65 या 60 रहते हैं सही। ऐसा मत सोचना कि जो टॉप कर गया है उसके तो 90 होंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो NCERT इसलिए स्टडी करना है कि NCERT का मटेरियल पूरे भारत में अवेलेबल है और ये एग्ज़ाम 29 स्टेट और प्लस यूटी का है, सिर्फ दिल्ली का या किस कोचिंग का नहीं है। तो NCERT ही एक ऐसा स्टडी मटेरियल है जो पूरे हिंदुस्तान में हर गांव तक अवेलेबल है। स्टेट गवर्नमेंट की बुक है वो भी NCERT बेस होती है, क्वेश्चन वहाँ से भी आता है, ठीक है, स्टेट की बुक्स होती हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, स्टेट बुक्स हैं वो भी उसी लेवल की हैं। तो NCERT इसलिए पढ़ना है, NCERT is the answer of UPSC. सीधे सीधे लिख दोगे यार नंबर पूरे आ जाएंगे, ये, ये बात मानिए आप, ठीक है। तो NCERT पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि NCERT से ही क्वेश्चन आते हैं। Thank you.